आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। यार देखो, कल मैं कल मैंने बीबीसी की एक रिपोर्ट देखी और मेरी रूह कांप गई। अ, myanmar में तख्ता पलट हो गया है और बहुत बुरे हालात है दोस्तों। myanmar बुद्धिज्म का देश, क्या आप विश्वास करेंगे कि एक ऐसा देश जिसने इतने सालों तक डेमोक्रेसी के लिए लड़ाई लड़ी हो, आज फिर से वहां पे तख्ता पलट हो गया है। एक आपको चीज बताता हूं, इंसान की फितरत, उसको बदलना बड़ा मुश्किल होता है और ये सबके साथ होता है। myanmar की फितरत ये है कि यहाँ पे तख्ता पलट होते रहते हैं, लेकिन अब तख्ता पलट देखिए, किसी को डिक्टेटरशिप, नोबडी वांट्स डिक्टेटरशिप, हर किसी को फ्रीडम चाहिए। डिक्टेटरशिप में 70 क्या 90%, 80 टू 90% जो सत्ता आती है वो मिलिट्री के पास है। भाई जाहिर सी बात है ना, अगर मिलिट्री की बैकिंग नहीं होगी, देखिए यहाँ पे दो लोग हैं, एक मिलिट्री एक जनता है। मिलिट्री के पास पूरे हथियार है तो मिलिट्री ही तो, जिस दिन मिलिट्री ने आपका साथ छोड़ दिया उस दिन देश का तख्ता पलट हो जाएगा। और जिस दिन पब्लिक, एक दूसरी तरफ है पब्लिक, और जिस दिन पब्लिक जाग गई उस दिन तख्ता पलट का एंड। तो जितनी भी बड़ी अथॉरिटीज है ना, ये सब डरती हैं कि फ्री मीडिया ना हो और बहुत ज्यादा ताकतवर मिलिट्री ना हो। सऊदी अरेबिया में यही है, वहां पे फ्री मीडिया नहीं, क्योंकि फ्री मीडिया से लोगों की चेतना जग जाती है, लोग सवाल पूछना शुरू कर देते हैं, खेल खत्म। myanmar में इतनी खराब कंडीशन इसलिए है दोस्तों, आखिरी तक लेक्चर सुनिएगा, क्योंकि यहां की आर्मी ने बर्बरता की सारी हदें पार कर दी हैं। यहां की आर्मी जो है गांव में जा रही है, घुस रही है, औरतों का बलात्कार कर रही है और उनको वहीं मार दे रही है। इतनी बुरी हालत है। टेस्टिमनीज दोस्तों आप जब सुनेंगे, myanmar से डर के लोग भारत आ रहे हैं, मणिपुर में शरण ले रहे हैं। हम देखेंगे दोस्तों एक एक चीज। चैनल को सब्सक्राइब करो यार, मुझे बहुत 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 अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारे सितारे आप हैं, इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत अच्छा आपने प्यार, बहुत ज़्यादा आपने प्यार दिया जब से मैंने स्टडी आईक्यू छोड़ा है। ऐसे ही प्यार देते रहो यार और सब्सक्राइब करो, एक सेकंड लगेगा, हम लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। हाँ, इंस्टा पे मुझे फॉलो करो, अभी इसी वक्त सारी अपडेट्स डालूंगा। जब तक हमारी वेबसाइट तैयार नहीं होती है तब तक आप study glows को फॉलो करो। टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको pdf मिल जाएगी। देखो ये है myanmar, ठीक है। myanmar से भारत सितवे एयरपोर्ट भी बना रहा है, अरे सितवे पोर्ट भी बना रहा है सितवे रिवर के पास, ताकि जो रास्ता है वो कम हो सके, है ना, जो भी ट्रेडिंग होती है वो कम हो सके। ये आप देख सकते हैं, myanmar को पहले बर्मा बोला जाता था। myanmar का इतिहास मैंने कई बार कवर भी किया है, myanmar, उसके बाद आंग सान सू की की बायोग्राफी, ये सब मैंने बताया है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं myanmar, इधर बांग्लादेश और इधर आप चले जाएंगे तो भारत आ गया। ये देखिए, ठीक है ना, ये भारत आ गया है ना। तो यहां से ही सब भाग के भारत आ रहे हैं।
हालत खराब है यहाँ पे, बुरी बैंड बजी हुई है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आंग सान सू की को अरेस्ट कर लिया गया है। आंग सान सू की, जिन्होंने तीन दशकों तक 1989 को आंग सान सू की को अरेस्ट कर लिया गया था और तीन तीस सालों तक दोस्तों, सॉरी बीस सालों तक, दो दशकों तक इनको हाउस अरेस्ट में रखा गया, नजरबंद किया गया। जब बहुत ज्यादा इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ा तब जाके 2007 के बाद इनको छोड़ा गया। फिर इन्होंने इलेक्शन लड़ा और आंग सान सू की लीडर बन के आई, क्योंकि myanmar में जुंटा पार्टी का राज था, मिलिट्री का राज था। तो फाइनली मिलिट्री ने, हालांकि जाते जाते भी मिलिट्री ने खेल कर दिया था, संविधान बदल दिया, लेकिन उसके बावजूद आंग सान सू की भले ही राष्ट्रपति नहीं बन पाई, लेकिन पावर इनके पास थी। अब 2012 के बाद दोस्तों क्या हुआ ना कि मतलब जब, जब से आंग सान सू की आई है, लग रहा था अब गया, अब गई, अब गई, क्योंकि मिलिट्री की, मिलिट्री ने ऐसी पकड़ यहां पे मजबूत कर ली थी भाई रोहिंग्यास के साथ कितना बुरा बर्ताव हो रहा है। ये आरोप लगता है ना सांग सू की के ऊपर कि एक औरत जिसने फ्रीडम के लिए, डेमोक्रेसी के लिए पीसफुल तरीके से, अहिंसक तरीके से अपने राइट्स की मांग की, लोगों के लिए लड़ी, वो रोहिंग्यास के लिए कैसे चुप बैठ सकती हैं? तो आंग सान सू की और members of NLD, National League for Democracy, इन सबको डिटेन कर लिया गया है और ये बहुत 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 ज्यादा चिंताजनक है, बहुत ज्यादा चिंताजनक है। It's not at all a good sign. तो आपको बता, अच्छा ये तो आपको पता ही है कि पहले इसको बर्मा बोला जाता था, ठीक है। myanmar 1989 में नाम चेंज किया गया। तो अभी क्या हो रहा है देखिए, मिलिट्री बैक इन चार्ज। इस समय मिलिट्री के पास पूरी ताकत आ गई है। एक फरवरी को इन्होंने कंट्रोल ले लिया। आंग सान सू की, देखिए अभी इलेक्शन हुए, फिर आंग सान सू की जीत गई। National League of Democracy for Democracy ने, एनएलडी, जो कि आंग सान सू की की पार्टी है, सुपड़ा साफ कर दिया। आंग सान सू की वापस आ गई। दिमाग खराब हो गया आर्म्ड फोर्सेस का। आर्मी की पार्टी थी, मैंने बताया ना इंसान की फितरत तो बदलती नहीं है, तो यहां पे आर्मी की फितरत तो बदली नहीं कि ऐसे कैसे ये आ सकती हैं। और उसके बाद उन्होंने बोला हम नहीं करेंगे, बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ इलेक्शन में, इसीलिए आंग सान सू की जीत गई हैं, खत्म। जैसे ही पार्लियामेंट शुरू होने वाला था वैसे ही तख्ता पलट हो गया। एक फरवरी को यह जीती और फरवरी में ही पूरा मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया। आंग सान सू की को अरेस्ट किया, डिटेन किया गया, अलग अलग लोकेशंस पे ले जाया गया। लोगों बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लोग परेशान हो गए कि अब करें तो करें क्या। एनएलडी के एमपीज कुछ बच गए, ठीक है, कुछ भाग खड़े हुए, या कुछ ग्रुप ऐसा था जो छुप रहे हैं, वरना मिलिट्री तो मार रही है, मिलिट्री तो पकड़ पकड़ के मार देगी सबको, ऐसा है। और लीडर ने यह बोला है प्रोटेस्टर्स से कि अपने आप को बचाओ, यहां रक्षक ही भक्षक बन गए हैं, ऐसी है, ऐसी बात है। तो चा, चार्ज भी किसके पास चार्ज है? Military commander in chief Min Aung Hlaing को, हाइंग के पास। मिंग आउंग के पास पूरी पावर आ गई है। ये कमांडर है, मिलिट्री के कमांडर है। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस इनका बहुत ज्यादा रहा है। सेकेंड मोस्ट पावरफुल इंसान ही माना जाता है। फर्स्ट तो आंग सान सू की है, लेकिन आंग सान सू की को पब्लिक का सपोर्ट है, इनको पब्लिक का सपोर्ट नहीं है। इंटरनेशनली इनको कंडेम किया गया है और इनके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, पहले भी लगाए गए थे। रोहिंग्यास के खिलाफ जो एट्रोसिटीज है ना, जो बर्बरता है, वो इनकी देन है। और जो भी माइनॉरिटी ग्रुप्स है ना myanmar में, वो इनकी देन है। इसीलिए फूटी आंख नहीं सुहाते। पब्लिक कमेंट आया था इनका, आपको पता है इन्होंने क्या पहली बार जब ये पूरा तख्ता पलट हुआ, ये बोलते हैं कि बिल्कुल सही हुआ, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, ये हर कोई बोलता है। ये इलेक्शन के बाद ही तख्ता पलट होता है, क्योंकि वो दूसरा जो चाहता है वो आता नहीं। तो इन्होंने बोला कि ठीक तो है तख्ता पलट, भैया फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हमको चाहिए। और जैसे ही यहां पे आंग सान सू की ने फ्रॉड किया और जैसे ही इमरजेंसी खत्म होगी, <laughs> ये देखिए इमरजेंसी लग गई है ना, अब मिलिट्री का रूल आ गया, तो हम बस कुछ टाइम के लिए पावर में आए हैं और जैसे ही ये खत्म हो जाएगा दोबारा हम इलेक्शन करवा देंगे। सबसे झूठा स्टेटमेंट है ये दुनिया का, ऐसा कुछ नहीं होता। ईदी अमीन जो कि एक हत्यारा जिसको अफ्रीका का हिटलर बोला जाता है, सेम चीज उसने भी यही कही थी। युगांडा की सत्ता हथियाने से पहले उसने भी यही चीज कहा था कि अरे बस हम थोड़े टाइम के लिए आए हैं, परेशान मत हो। लेकिन परेशान होने की बात तो है, अब लोगों की क्या हालत है, लोग क्या कर रहे हैं, हर जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं दोस्तों, पूरा देश प्रोटेस्ट कर रहा है कि ये कैसे हो गया। सैफरॉन रेवोल्यूशन 2007 में आया था, जब बहुत सारे लोग मिलिट्री रिजीम के खिलाफ खड़े हो गए थे और फाइनली आंग सान सू की को रिलीज किया गया था। और अब एक और रेवोल्यूशन आ गया है, हर कोई है इसमें, हर कोई, teachers, lawyers, student, bank officers, government workers, everyone is there. और मिलिट्री ने ऑलरेडी रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं। 27 मार्च को 100 लोगों को मार दिया गया, 100 लोगों को, क्या विश्वास करेंगे? तो इस तरीके की हालात हैं। वैसे ही रोहिंग्यास के खिलाफ तो हालत, 7 लाख रोहिंग्यास तो भाग गए यहां से, जो myanmar आर्मी कर रही थी वैसे ही भाग गए वो। अब आंग सान सू की को अरेस्ट कर लिया गया है। आंग सान सू की 1989, ये भारत से ही पढ़ी है, भारत की बेटी है एक तरीके से। उसके बाद फिर myanmar गई, myanmar में फिर 1989 जब इन्होंने पूरा आ, हम ये देखते हैं कि मूवमेंट चलाया, तब इनको अरेस्ट कर लिया गया। 1989 से पूरा 2007 तक ये नजरबंद रही। यहां तक अपनी जब इनके इनके पति को कैंसर था, इनके पति की जब मौत हुई तब भी ये नहीं जा पाई उनसे मिलने, क्योंकि इनके पति ब्रिटेन के थे। इनके इनको जब नोबेल पीस प्राइज मिला तब भी वो लेने नहीं जा पाए। जब इंटरनेशनल प्रेशर बहुत बड़ा myanmar पे, तब ये सारी चीजें हुई हैं। अब इंटरनेशनल रिएक्शंस क्या है, हर कोई क्या कह रहा है, सबने बोला है बहुत गलत है। America, UK, European Union and even India, चाइना, देखिए कितनी बेकार है ये China. United Nation Security Council में हर किसी ने कंडेम किया, चाइना ने इस स्टेटमेंट को ही ब्लॉक कर दिया है ना। लेकिन हाँ, उन्होंने बोला है कि आंग सान सू की को रिलीज किया जाना चाहिए। इसका मतलब कहीं ना कहीं myanmar की कू के पीछे चाइना का भी हाथ है। साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज कह रही हैं कि डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हमको लगाने चाहिए ताकि क्राइसिस को एंड किया जा सके। भारत का तो स्ट्रैटेजिक पार्टनर है myanmar, मैंने बताया सितवे पोर्ट। देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है, लेकिन सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.